क्या मैं swaminarayan gurukuls से आज एक प्रार्थना कर सकता हूं? हमारा जो नॉर्थ ईस्ट है, आप तय करें कि हर वर्ष कम से कम 100 युवक 15 दिन के लिए नॉर्थ ईस्ट जाएंगे। नागालैंड है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है, त्रिपुरा है, सिक्किम है। 15 दिन वहां जाना, वहां युवकों से मिलना, उनसे परिचय बढ़ाना, वहां की चीजों को जानना, आकर के उसके ऊपर लिखना। हर वर्ष कम से कम 150 युवक 15 दिन के लिए वहां जाएं। आप देखिए, 75 साल पहले हमारे संतों ने कितनी कठिनाइयों में इस यात्रा को आरंभ किया होगा। आपको वहां जाकर के लगेगा कि कितने होनहार युवक हमारे नॉर्थ ईस्ट में है। अगर उनके साथ हमारा नाता जुड़ जाता है तो देश के लिए वो एक नई ताकत जुड़ जाएगी। आप कोशिश कीजिए। उसी प्रकार से क्या हमारे संत समुदाय में, मुझे याद है जब बेटी बचाओ अभियान हम कर रहे थे तो छोटी-छोटी बालिकाएं मंच पर आकर के 7 मिनट, 8 मिनट, 10 मिनट का बड़ा हृदय द्रावक और बड़े अभिनय के साथ भाषण करती थी, सारे ऑडियंस को रुला देती थी। और वो कहती थी, मां के गर्भ में से वो बोलती थी कि मां मुझे मत मारो। भ्रूण हत्या के खिलाफ वो आंदोलन का बहुत बड़ा नेतृत्व हमारी बेटियों ने गुजरात में किया था। क्या हमारे गुरुकुल के विद्यार्थी धरती माता के रूप में लोगों को संबोधित करे कि मैं तुम्हारी मां हूं, मैं तुम्हारे लिए अन्न, फल, फूल सब पैदा करती हूं, मुझे मत मारो। ये फर्टिलाइजर, ये केमिकल, ये दवाइयां, मुझे उसे मुक्ति दो। और प्राकृतिक खेती की तरफ प्रेरित करने के लिए किसानों के बीच में मेरे गुरुकुल के विद्यार्थी इस प्रकार से स्ट्रीट प्ले करे, शेरी नाटक करे। बहुत बड़ा अभियान गुरुकुल हमारे चला सकते हैं। और मुझे खुशी है कि गुजरात के हमारे गवर्नर श्रीमान आचार्य देवव्रत जी के नेतृत्व में प्राकृतिक खेती का बहुत बड़ा अभियान चला है। आप भी जैसे मनुष्य को व्यसन से मुक्ति का अभियान चला रहे हैं, वैसे ही धरती माता को इस प्रकार के जहर से मुक्ति का प्रण लेने के लिए किसानों को प्रेरित करने का काम कर सकते हैं। क्योंकि गुरुकुलों में जो लोग आते हैं वो मूल गांव से, किसानी परिवार से आते हैं। उनके माध्यम से बात बड़ी सरलता से पहुंच सकती है। तो आजादी के इस अमृत काल में हमारे गुरुकुल, हमारे संस्कारित शिक्षित युवक उज्जवल भविष्य के लिए, पर्यावरण की रक्षा के लिए, एक भारत श्रेष्ठ भारत के सपने को साकार करने के लिए अनेक नए विचारों, आदर्शों, संकल्पों को लेकर के चल सकते हैं।